ओम। मित्रों, पिछला वीडियो कैसा लगा आपको? कमेंट करके अवश्य बताएं। नोटिफिकेशन बेल दबाएं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और करवाइए। आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। मित्रों, पिछले वीडियो में हमने कहा था कि सृष्टि का निमित्त कारण ईश्वर है। ईश्वर के बारे में संसार में विभिन्न मत हैं। बहुत से युवा आजकल कहते हैं कि वे science को मानते हैं, वे ईश्वर को नहीं मानते। यह बात कहां तक सही है? आइए जानते हैं कि विश्व के प्रख्यात वैज्ञानिकों का ईश्वर के बारे में क्या मत है। मशहूर अमेरिकी वैज्ञानिक Richard P. Feynman के अनुसार world is a game of chess played by God and we are just observers. Einstein ने कहा था कि science without religion is lame and religion without science is blind. Newton ने कहा था कि in absence of any other proof the thumb alone would convince me of God's existence. वर्तमान विज्ञान में एक और सिद्धांत होता है randomness और अनसर्टेनिटी का। हाइजेनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल कहता है कि we can not know both the position and velocity of a particle accurately. इससे कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि संसार में सब कुछ रैंडम हो रहा है। क्या यह सही है? उदाहरण लेते हैं। यदि हम न्यूयॉर्क सिटी का एक बर्ड्स आई व्यू लें तो हमें लगेगा कि बहुत से लोग रैंडम चल रहे हैं, पर वास्तविकता यह होती है उन सब के पीछे उनका कोई उद्देश्य होता है, वह एक नियमबद्ध तरीके से चल रहे होते हैं। इसका अर्थ यह है कि जो हमें रैंडम लगता है होता हुआ, वास्तव में ऐसा होता नहीं। Einstein भी मानते हैं कि यादृच्छिकता वास्तविकता में कुछ मौलिक गुणों की हमारी अज्ञानता का ही प्रतिबिंब है। इन कथनों से यह सिद्ध होता है कि सृष्टि एक बहुत ही बुद्धिमत्ता पूर्वक और उद्देश्य पूर्वक रची गई रचना है, जिसका रचयिता निमित्त कारण महान सामर्थ्य वाला महाज्ञानी, महाविज्ञानी, सर्वत्र व्याप्त अनादि अनंत ईश्वर है, जैसा हमने पिछले वीडियो में बताया था। हम इतिहास देखें तो अनेक दार्शनिकों की सदैव से सृष्टि विज्ञान में जिज्ञासा रही है। वर्तमान विज्ञान की अनेक शाखाएं सृष्टि विज्ञान के अंतर्गत ही आती हैं। हमारे प्राचीन वैदिक वांग्मय के आर्ष ग्रंथों जैसे निरुक्त, दर्शन, उपनिषद, ब्राह्मण ग्रंथ आदि में सृष्टि विज्ञान पर गंभीर विचार किया गया है। आधुनिक विज्ञान के उदय के पूर्व पश्चिमी देशों में अरस्तु, प्लेटो आदि विचारकों के सृष्टि संबंधी विचारों का प्रादुर्भाव हो चुका था। आधुनिक विज्ञान के युग की बात करें तो कोपरनिकस, गैलीलियो, न्यूटन, Einstein जैसे अनेक महान वैज्ञानिकों ने सृष्टि विज्ञान पर बहुत महत्वपूर्ण कार्य किए।
इसके पश्चात समस्त विश्व के वैज्ञानिकों और इंजीनियरों ने भारी पुरुषार्थ के साथ भारी धनराशि व्यय करते हुए ब्रह्मांड को समझने हेतु साझा प्रयास करते हुए अति उच्च तकनीकें विकसित करी। पर यह आश्चर्य का विषय है कि यह सब करने के बाद भी आज तक सृष्टि उत्पत्ति को लेकर एक सर्वमान्य सिद्धांत संसार में स्थापित न हो सका, बल्कि कई परस्पर विरोधी मत सिद्धांतों के नाम से प्रचलित हुए। उन सभी पक्षों के वैज्ञानिकों के पास अपने अपने मतों की पुष्टि के लिए प्रेक्षण, प्रयोग और गणितीय व्याख्याएं हैं और वे एक दूसरे के मतों का खंडन करते हुए भी देखे जाते हैं। इतने पुरुषार्थ के बाद भी संसार के वैज्ञानिक सृष्टि विज्ञान को ठीक से नहीं समझ पाए हैं। अमेरिकी वैज्ञानिक Richard Feynman ने कहा था कि we have no knowledge of what energy is, और फोर्स के बारे में उन्होंने कहा था if you insist on getting a precise definition of force you will never get it. और जो रहस्य हमारे महर्षियों ने जाने थे वह धीरे धीरे लुप्त हो गया। वैदिक भौतिकी इन्हीं सृष्टि विज्ञान के रहस्य को जानने का प्रयास करती है। आज हमारे पास वैदिक ग्रंथ तो बहुत हैं, पर उन्हें समझाने वाला कोई नहीं है। हालांकि सृष्टि का अपूर्ण ज्ञान होते हुए भी आधुनिक विज्ञान ने बहुत से आविष्कार किए, बहुत सी तकनीकें बनाई जो अब से पहले केवल कल्पना का विषय थे। इसीलिए वर्तमान विज्ञान के बारे में कहा जाता है कि विज्ञान परिवर्तनशील है। यह गर्व करने की विशेषता है या विज्ञान की अपूर्णता? उदाहरण के लिए, यदि मैं सूर्य को देख पाऊं या न देख पाऊं, क्या इससे सूर्य और उसके विज्ञान में कोई अंतर आएगा? यह समझने वाली महत्वपूर्ण बात यह है कि क्या विज्ञान को प्रेक्षणों और प्रयोगों की सीमाओं में कठोरतापूर्वक बांधना उचित है? यदि हम आज अपनी बौद्धिक स्तर या तकनीकी सीमाओं के कारण यदि किसी विज्ञान को नहीं समझ पा रहे तो क्या उसका खंडन करना उचित है? उदाहरण के लिए, लव, प्रेम, यह विज्ञान का विषय नहीं है, तो क्या यह कोई बुरी बात है? क्या यह असत्य है? यह बात हमें ध्यान रखनी होगी कि वास्तविक विज्ञान कभी बदलता नहीं। जो सृष्टि के नियम हैं वो कभी बदलते नहीं, चाहे हम उन्हें आज जान पाएं या ना जान पाएं। वर्तमान विज्ञान सृष्टि विद्या को लेकर आज इसलिए भी भ्रमित है क्योंकि उसका ध्यान प्रायः क्या और कैसे जैसे प्रश्नों के उत्तर ढूंढने में ही रहा। उधर वैदिक विज्ञान हमें यह भी बताता है कि कोई भी कार्य कैसे होता है, क्यों होता है, किस उद्देश्य से होता है, उसका कर्ता कौन है, किसके लिए होता है आदि। अब हम सृष्टि निर्माण की प्रक्रिया के विषय में वैदिक विज्ञान की सारांश रूपी व्याख्या प्रस्तुत करते हैं। सृष्टि निर्माण प्रक्रिया के विज्ञान का ऐसा गूढ़ रहस्य आपने पहले कहीं नहीं सुना होगा और वर्तमान विज्ञान भी इससे नितांत अनभिज्ञ है। सर्वप्रथम सृष्टि की प्रारंभिक अवस्था पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले यह जानना आवश्यक है कि महाप्रलय और सृष्टि का क्रम उसी तरह चलता है जैसे दिन रात का क्रम चलता है।
सृष्टि महाप्रलय, सृष्टि महाप्रलय उसी प्रकार चलते हैं जैसे दिन रात दिन रात का क्रम चलता है। इस सृष्टि प्रक्रिया की विस्तार से व्याख्या हम आगामी वीडियोस में भी करेंगे। महाप्रलय अवस्था वह होती है जिसमें सृष्टि का मूल उपादान कारण प्रकृति की साम्यावस्था होती है, जिसमें सत, रज और तम गुण इनएक्टिव होते हैं। जैसा हमने पिछले वीडियो में बताया था, सर्वप्रथम जब ईश्वर की सृष्टि निर्माण की इच्छा होती है तो उस चेतन तत्व से नियंत्रित और उत्पन्न परा ओम रश्मि प्रकृति की साम्यावस्था को भंग कर देती है, जिसमें सत और रज गुण एक्टिवेट हो जाते हैं और प्रकृति की इसी स्थिति को काल कहते हैं। सक्रिय काल के एक्टिव होने के बाद प्रकृति महत और फिर अहंकार और फिर मनस तत्व में परिवर्तित हो जाती है। इसके पश्चात परा ओम रश्मि पश्यंती ओम रश्मि में परिवर्तित होते हुए अन्य छंद रश्मियों और प्राण रश्मियों की उत्पत्ति करती है, जिन्हें विभिन्न नामों से जाना जाता है, जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे, जैसे व्याहृति रश्मियां, मास रश्मियां, ऋतु रश्मियां, सूत्रात्मा वायु, धनंजय रश्मि इत्यादि। इसके पश्चात ये रश्मियां संघनित होकर पंच महाभूत बनाती हैं, आकाश, अग्नि, वायु, आपह, पृथ्वी। वर्तमान विज्ञान द्वारा जाने गए कथित मूलकण और क्वांटा अग्नि महाभूत तत्व के अंतर्गत आते हैं। उसी प्रकार आयंस और एटम्स आपह महाभूत के अंतर्गत आते हैं। आकाश महाभूत यानी स्पेस, पृथ्वी तत्व यानी मॉलिक्यूल्स। इसके पश्चात ग्रहों और तारों का निर्माण होता है। तारों में नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया आरंभ होती है और आकाश गंगाओं का निर्माण होता है और सृष्टि उस स्टेज पर पहुंचती है जहां हम आज सृष्टि को देखते हैं। इसके पश्चात समस्त पदार्थों का विनाश होते हुए संपूर्ण तत्व अपने मूल उपादान कारण प्रकृति तत्व में परिवर्तित हो जाते हैं और उसी को महाप्रलय कहा जाता है। तो आज की चर्चा में इतना ही, शेष अगले वीडियो में। जय मां वेद भारती।